नमस्ते बच्चों, a very good morning to everyone. आज हम लोग संकेतवाचक विशेषण या सर्वनामिक विशेषण, संकेतवाचक विशेषण या सर्वनामिक विशेषण के बारे में पढ़ने वाले हैं। Dear childrens, today we are going to see संकेतवाचक विशेषण या सर्वनामिक विशेषण। Already we have finished three types. Already हम लोग तीन भेद पढ़ चुके हैं। What is the first type? गुणवाचक विशेषण। पहला भेद क्या था? गुणवाचक विशेषण। दूसरा क्या था? संख्यावाचक विशेषण। What is the second type? संख्यावाचक विशेषण। What is the third type? तीसरा क्या था? व्यक्तिवाचक विशेषण। आज हम लोग संकेतवाचक विशेषण के बारे में या सर्वनामिक विशेषण के बारे में पढ़ने वाले हैं। संकेतवाचक विशेषण या सर्वनामिक विशेषण, संज्ञा या सर्वनाम का जो शब्द संकेत का बोध कराता है उसे संकेतवाचक विशेषण कहते हैं। वन नोट, यहाँ पे एक नोट दिया हूँ, ठीक तरह से देखिए। संज्ञा शब्द के आगे जो सर्वनाम शब्द प्रयोग होता है उसे सर्वनामिक विशेषण कहते हैं। ये two names they are given, both are same only, संकेतवाचक विशेषण और सर्वनामिक विशेषण। संकेतवाचक विशेषण मीन्स सी, संज्ञा या सर्वनाम का जो शब्द संकेत का बोध कराता है, संकेत का बोध कराता है उसे संकेतवाचक विशेषण कहते हैं। सर्वनामिक विशेषण संज्ञा शब्द के आगे जो सर्वनाम शब्द प्रयोग होता है उसे सर्वनामिक विशेषण कहते हैं। इंग्लिश में उसका डेफिनेशन देखेंगे। We will see the definition in English. The pronoun words, the pronoun words which indicates, indicates something towards the noun, or the pronoun words which comes before the noun word. The pronoun words which comes before the noun word and indicates something, that is called संकेतवाचक विशेषण और सर्वनामिक विशेषण। बच्चों कुछ उदाहरण हम लोग देखेंगे। We will see some examples.
वह घर अच्छा है, वह घर अच्छा है। See the pronoun words which indicates, indicates that, this, there, here, this all indication. The pronoun words which indicates something towards the noun, that is called संकेतवाचक विशेषण। सार्वनामिक विशेषण, another, another name is सार्वनामिक विशेषण। दूसरा नाम क्या है? सार्वनामिक विशेषण। What is meant by सार्वनामिक विशेषण? संज्ञा शब्द के आगे जो सर्वनाम शब्द प्रयोग होता है उसे सार्वनामिक शब्द, उसे सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। The pronoun words which comes before, which comes before the noun word and indicates something. Example देखिए, वह घर अच्छा है, वह घर अच्छा है, that house is good. वह घर अच्छा है। यहाँ पे देखिए घर नाउन है, संज्ञा है, संज्ञा के पहले क्या आ गया है? सर्वनाम आ गया है। सी here घर, हाउस, घर, house is noun. Before noun word pronoun word came, pronoun सर्वनाम आ गया। Like this sentence are called as संकेतवाचक विशेषण या सार्वनामिक विशेषण। Before noun you should get pronoun word. Before noun word you have to get pronoun word. See, वह घर अच्छा है, वह घर अच्छा है। घर क्या है? संज्ञा है। वह क्या है? सर्वनाम है। देखिए संज्ञा के पहले सर्वनाम आ रहा है, इसलिए ये वाक्य क्या कहलाएगा? संकेतवाचक विशेषण या सर्वनामिक विशेषण कहलाएगा। You have to get pronoun word before noun, you have to get pronoun word. उस घोड़े को यहाँ लाओ। घोड़े, horse, it's a noun. Before noun उस, उस मीन्स प्रोनाउन, सर्वनाम। उस घोड़े को यहाँ लाओ। यह लड़का सुंदर है। This boy is beautiful. लड़का, boy is noun. Before noun यह प्रोनाउन वर्ड के। लड़का क्या है? संज्ञा है। संज्ञा के आगे सर्वनाम आ गया है। यह, यह लड़का सुंदर है। वे पेड़ पर चढ़ रहे हैं। They are climbing the tree. पेड़ क्या है? संज्ञा है। संज्ञा के पहले क्या आ गया है? सर्वनाम आ गया है। पेड़, tree, tree is a noun. Before noun pronoun came वे। आपका कलम लाल है। आपका कलम लाल है।
Your pen is red. कलम is a pen. कलम is pen. कलम नाउन। कलम क्या है? संज्ञा है। संज्ञा के आगे क्या आ गया है? सर्वनाम, प्रोनाउन आ गया है आपका। कलम, pen is noun. Before pen आपका केम। आपका means pronoun. This word is pronoun, सर्वनाम। सो आपका कलम लाल है। Like this all sentence will come under संकेतवाचक विशेषण और सार्वनामिक विशेषण। बच्चों, इसको मैं आप लोगों को व्हाट्सएप में भेज देता हूँ, आप लोग क्लास वर्क में लिखना है और उसको कंप्लीट करना है। This all I will send you in WhatsApp, just you copy and finish the class work. Thank you बच्चों, धन्यवाद।